malaria के बारे में हर कोई जानता है, लेकिन क्या brain malaria के बारे में आपने सुना है? कैसे ये दिमाग में होने वाली बीमारी है और कैसे ये बहुत ही घातक बन जाती है। जैसे मलेरिया के मच्छर काटने से शरीर में बुखार आता है, ठीक वैसे ही ये भी एक प्रकार का malaria है। मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से ही brain malaria फैलता है। आइए जानते हैं इस बीमारी के कारण, लक्षण और बचाव कैसे करें। कैसे अलग है ये malaria. Malaria का ब्रेन से भी कोई कनेक्शन हो सकता है। ये बहुत ही आश्चर्य की बात लगती होगी, लेकिन जब ये बीमारी ब्रेन में हो जाती है तब बहुत ही नुकसान होता है। इन दिनों अस्पतालों में इस बीमारी के मरीज काफी आ रहे हैं। आम मलेरिया से यह अलग है क्योंकि ये लीवर से लेकर कई और अंगों तक फैल जाता है। जब ये मच्छर आपके शरीर की त्वचा को काटता है तो उस समय ये प्लास्मोडियम नाम का एक पैरासाइट आपके खून में पहुंचा देता है। ये प्लास्मोडियम चार प्रकार का होता है, जिनके नाम P vivax, P ovale, P malariae और पी फाल्सीपेरम है। इस स्थिति में इंसान को अटैक आ सकता है और ब्रेन में खून जमा हो सकता है। कॉजेज। बरसात में गंदे और दूषित पानी की वजह से मच्छर ज्यादा पनपते हैं। इसके फैलने के पीछे कोई ठोस कारण नहीं है, लेकिन जैसे आम malaria फैलता है ये भी उसी तरह से फैलता है। symptoms. शरीर का कांपना और बुखार का आना, बुखार का बार बार लौटना, तेज बुखार के साथ ठंड लगना, अड़तालीस घंटे में बुखार का वापस आना। प्रिवेंशन। आसपास की गंदगी को साफ रखें, मच्छरदानी का प्रयोग करें, कहीं भी पानी जमा होने ना दें, साफ पानी पिएं और रखें, बाहर खुले ना सोएं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।